कौन तो कैसे हैं आप सभी? होप सब लोग अच्छे होंगे। तो आज हम बात करने वाले हैं ब्लू एक्सोर्सिस्ट का एपिसोड नंबर फोर के बारे में। आज हम इस एपिसोड की एक्सप्लेन करने वाले हैं हिंदी में। तुमने किसी देरी की है, चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो एपिसोड के शुरू में हमें दिखाया जाता है कि एक ग्रैंड मदर को जो कि अपने ग्रैंड डॉटर के साथ बातें कर रही होती है एंड वो लोग एक बगीचे में होते हैं जहाँ पर बहुत ही सारे सुंदर सुंदर फूल होते हैं। तो यहाँ पर ग्रैंड मदर ये बताते हैं कि गार्डन ऑफ आमाहारा जिसको गॉड ने बनाया है कुछ खास पीपल के लिए, जहाँ पर पृथ्वी के सारे सुंदर सुंदर पौधे हैं। इसके बाद हमें ओपनिंग दिखाया जाता है। ओपनिंग के बाद हमें दिखाया जाता है जो रिंग होता है वो आ, एक बुक पढ़ रहा था, सॉरी मांगा पढ़ रहा था, मांगा पढ़ते पढ़ते रो रहा था। तो तब हमारा जो यूक्यो है वो आ जाता है एंड उससे वो मांगा ले लेता है एंड बताता है तुम पढ़ाई क्यों नहीं करते, पढ़ना शुरू करो और तुम्हारा होमवर्क ख़त्म करो, तुम एक्सरसाइज बनना चाहते हो ना तो तुम्हें ये सब करना पड़ेगा। देन यूक्यो अपना सूट पहनता है एंड बाहर जा रहा होता है। तभी रिंग पूछता है तुम कहाँ पर जा रहे हो, तो जो यूक्यो है वो बताता है मुझे एक कॉल आया है, मुझे जाना पड़ेगा। तो यूक्यो को एक्सरसाइज का काम करने जाना पड़ेगा। तो जो रिंग है वो बताता है मैं भी तुम्हारे साथ चलूँगा, मैं भी तुम्हारे साथ चलूँगा, वो बच्चों की तरह करता है। तो देन वो ज़िद करता है, तो इसलिए रिंग और यूकियो दोनों ही जाते हैं उस काम के लिए। तो यहाँ पर जो रिंग है वो बताता है कि देखना मेरा हेल्प तुम्हें लगेगा। देन यहाँ पर वो लोग जाते जाते मिस्टर फेस्टो के बारे में बात करते हैं एंड उसकी के बारे में भी बात करते हैं जो मिस्टर फेस्टो ने रिंग को दिया था। देन वो लोग पहुँच ही गए जहाँ पर उससे जाना था। तो यहाँ पर रिंग को उस जगह पर खड़े रहने को कहता है हमारा यूक्यो एंड बताता है तुम कहीं पर जाना भी मत, मगर आपको तो पता ही है रिंग कैसा बंदा है। तो रिंग चला जाता है कहीं पर एंड वो एक गार्डन को वहाँ पर जाता है, बागीचे के वहाँ पर, जहाँ पर हमें एपिसोड के पहले शुरू में दिखाया जाता था, उस जगह पर जाता है उस बगीचे पर। तो वहाँ पर जाकर देखता है वही जो बच्ची थी वो वहाँ पर काम कर रही होती है। बच्ची नहीं कह सकते, वो अब बड़ी हो चुकी है। वो लड़की गार्डन पर काम कर रही होती है। तो यहाँ पर जो गार्डन है उसका जो गेट है वहाँ पर डीमन घुस ना पाए इसलिए एक सिक्योरिटी दिया गया था, मगर यहाँ पर हमारा जो रिंग है उसने उस गेट को टच कर लिया, जिसके कारण वो गेट टूट गया। तो फ़ौरन जो लड़की है वो समझ जाती है कि वो डीमन है, तो डीमन डीमन करके चिल्लाना शुरू कर देती है। मगर जो रिंग है वो कहता है तुम गलत समझ रहे हो, तुम गलत समझ रहे हो। तो रिंग किसी भी तरह उसे मना लेता है। देन यहाँ पर हमें दिखाया जाता है कि वो लड़की रिंग को देखकर बहुत सारा काम करवाती है।
तो लड़की एंड रिंग दोनों ही बहुत ही मज़े कर रहे होते हैं गार्डन में। तो यहाँ पर हमें दिखाया जाता है यूकियो एंड उस लड़की का मॉम आता है एंड then यूकियो रिंग का परिचय कर देता है कि देखने में तो मैं ज़्यादा मैच्योर हूँ इसलिए मैं बड़ा भाई लगता हूँ, मगर मैं असल में छोटा भाई हूँ एंड ये मेरा बड़ा भाई है, हम दोनों ट्विंस हैं। जो सुनकर सब लोग शौक हो जाते हैं। एंड ये जो लड़की है ये थोड़ा थोड़ा यूकियो को पसंद करती है। देन यहाँ पर हमें पता चलता है कि इस लड़की के पैर में बहुत सारे रूट्स है जो कि डीमंस के लिए हुआ है। तो यूकियो देखते ही समझ जाता है यहाँ पर इस गार्डन में कुछ ना कुछ ऐसा है जिसके कारण ये हो रहा है। मगर वो लड़की ये कहता है कि नहीं नहीं, उसका मॉम कहता है कि कि इस लड़की को मैंने पहले ही कहा था ये सब छोड़ के मेरे साथ है, मगर ये सुनती कहाँ है। तो देन ये लड़की ये कहती है कि I hate you mom, I hate you and बेहोश हो जाती है। देन यहाँ पर उस लड़की के सपने में उसका ग्रैंडमा आता है एंड उससे बात करता है। हमें दिखाया जाता है कि ये लड़की उसके मॉम के साथ नहीं रहता, उसके ग्रैंडमा के हाउस के वहाँ पर रहता है। यानी कि आपको पता ही चल जाता है कि ये लड़की अपने ग्रैंडमदर को कुछ ज़्यादा ही श्रद्धा करती थी एंड बहुत ही ज़्यादा प्यार करता था, जिसके लिए उसका लगाव अपने ग्रैंडमदर के लिए ज़्यादा है अपने मॉम से। तो उसका मॉम ये मान लेती है कि हाँ ये मेरा ही गलती है, मेरा बेटी मेरे साथ बात नहीं करना चाहती एंड मेरे साथ रहना नहीं चाहती, क्योंकि मैं सारा दिन काम में बिज़ी था एंड उसको मैंने टाइम नहीं दे पाया, जिसके कारण ये सब हुआ, मैं मानता हूँ। देन हमें दिखाया जाता है फ्लैशबैक के वहाँ पर वो जो लड़की थी ग्रैंडमा मरने के बाद उसने एक पौधे से बात किया था एंड वही पौधे में कुछ ना कुछ डीमन टाइप का चीज़ था जिसके कारण ये सब हुआ। यहाँ पर हमें दिखाया जाता है वो लड़की रात में बाहर निकलती है एंड पानी देते हैं पौधे को। तो वहाँ पर रीन भी आ जाता है एंड उसे समझाने की कोशिश कर रहा होता है कि तुम्हें अपने मॉम के साथ रहना चाहिए एंड तुम्हें ये सब, मैं ये नहीं कह रहा हूँ छोड़ दो, मगर एक तरीका होता है सब चीज़ों का, तुम्हें सब कुछ मेंटेन करना पड़ेगा एंड तुम्हारे मॉम का बात भी मानना पड़ेगा। देन यहाँ पर यूक्यो भी आ जाता है एंड दोनों ही उसको कन्विंस करते हैं कैसे क्या हुआ ये सब कुछ बताने के लिए। तो उसी समय उस पौधा का आवाज़ आना शुरू हो जाता है। वो पौधा अपने आप से बोलने लगता है कि तुम अपना प्रॉमिस ब्रेक कर रहे हो। देन यहाँ पर हमें दिखाया जाता है वो पौधा बड़ा हो जाता है एंड डिमोनिक फॉर्म ले लेता है, यानी कि बड़ा सा एक डिमोनिक आकार ले लेता है। साथ ही साथ उस लड़की को अपने कब्जे में कर लेता है। तब यूकियो कहता है कि रिंग, मुझे तुम्हारी मदद चाहिए।
तो रिंग बोलता है हाँ हाँ मैं मदद कर देता हूँ, आखिर बड़ा भाई हूँ ना, इसलिए मुझे करना ही पड़ेगा। देन यहाँ पर रिंग एंड जो यूकियो है दोनों मिल के किसी भी तरह बचा लेता है उस लड़की को एंड उस डीमन को मार डालते हैं। देन उस लड़की के बॉडी में जो रूट्स थे वो भी चला जाते हैं एंड देन बिल्कुल फिट एंड फाइन हो जाती है उस वो लड़की। देन यहाँ पर जो रिंग है वो किसी भी तरह उस लड़की को मना लेती है कि जाओ अपने मॉम से सॉरी कहो, सब कुछ ठीक करके आओ। देन वो लड़की जाके अपने मॉम से सॉरी कर देती है। देन माँ बेटी एक साथ हो जाती है। देन यहाँ पर हमें दिखाया जाता है अगले दिन क्लास में, जहाँ पर यूकियो क्लास टीचर है एंड रिंग स्टूडेंट है और एक्सरसाइज सीख रहा होता है। वहाँ पर एक नई लड़की आई है पढ़ने के लिए। वो नई लड़की और कोई नहीं, वो गार्डन वाली लड़की ही होती है जो कि बहुत ही शर्मा रही थी। तो रिंग के पास में जाके वो बैठती है। तो रिंग उससे पूछता है तुम यहाँ पर, तो कहता है कि मैं फिर से स्कूल आ आऊँगा एंड सब कुछ के बारे में जानूँगा एंड खुद को स्ट्रॉन्ग बनाऊँगा। एंड वो लड़की यूकियो के प्यार में डूबी हुई है, ये हमें साफ नज़र में आ रहा है। तो जो भी हो आज का एपिसोड यही तक। तो मिलता है अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए आ रहा आ रहा सही होना रहा।